नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका। जैसा कि आप जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नोटिफिकेशन आ चुका है junior accountant का। बहुत खुशी की बात है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। junior accountant का नोटिफिकेशन आया और 5388 टोटल वैकेंसीज आपकी आई थी, जिसमें कि 5190 वैकेंसी junior accountant की और उसके अलावा 198 जो वैकेंसीज थी वो थी तहसील रेवेन्यू और अकाउंटेंट की। ठीक है, यहाँ तक बिल्कुल ठीक है, एक परसेंट कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो मेन चीज आती है वो मेन चीज क्या है? मेन चीज है कि इसमें जो क्राइटेरिया है, ठीक है, इसमें जो क्राइटेरिया है वो क्या है? क्राइटेरिया ये है कि इसमें आपने जो CET दिया था ग्रेजुएशन वाला, उसके आधार पर इसमें ये फॉर्म फिलअप होंगे। ठीक है, लेकिन सरकार ने इसमें कोई पहले से स्पष्टीकरण कोई दे नहीं रखा है कि कितनी कट ऑफ वाले बच्चे इसमें फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, अब जैसे 300 नंबर का एग्जाम था, उसमें से किसी के 160 भी आए हैं, 170 भी आए हैं, किसी के 200 भी आए हैं। ठीक है, चलो मान के चल लेते हैं कि 200 प्लस वाले जो भी स्टूडेंट्स हैं, 200 प्लस वाले स्टूडेंट्स इसमें फॉर्म भरते हैं। ठीक है, 150 वाले भी भरेंगे, 140 वाले भी भरेंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है, वो ये है कि इसकी जो डेट है, एग्जाम डेट वो रख दी कितनी, 17 तारीख, 17 सितंबर। ठीक है, अब 17 सितंबर पर कितने टाइम रह गया? ओनली थ्री मंथ्स। थ्री मंथ्स में कोई बच्चा फॉर्म भरेगा कब तक? यानी कि 26/7 तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। तब तक तो किसी बच्चे के पास में स्पष्टीकरण है ही नहीं। इसमें 130 वाला बच्चा भी फॉर्म भरेगा, 200 वाला बच्चा फॉर्म भरेगा, 170 वाला भी फॉर्म भरेगा। ओके, ठीक है, उसके बाद भाई 10-15 दिन तो कम से कम मिनिमम उनको कट ऑफ निकालने में लग जाएंगे। वो कट ऑफ निकलेगी, बच्चे के पास कितना टाइम रह गया? एक महीना या डेढ़ महीना, इतना टाइम बच गया बच्चे के पास में। इस टाइम में बच्चा तैयारी करेगा तो करेगा कैसे? यानी कि जो बच्चे 160 पर उम्मीद लगा बैठे कि शायद हो सकता है कि हमारा हो जाए, ना तो वो ढंग से पढ़ ही पाएंगे और ना उसको छोड़ ही पाएंगे। यानी कि उसके लिए, उनके लिए पूरी तरह से असमंजस की स्थिति है। सरकार को CET का एग्जाम लेने से पहले ये क्लियर करना चाहिए था कि इसमें 40%, 50%, 60% कोई भी क्राइटेरिया आप रख दे तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी। लेकिन आपने सबसे बड़ा जो बच्चों के साथ में झोल किया है वो ये है, सबसे बड़ा धोखा है कि आपने सी CET का कोई भी आ, एक लेवल नहीं रखा कि भाई ये बच्चे को क्रॉस करना जरूरी है। ये वैकेंसी आई। अब इसके अलावा अगर कोई वैकेंसी ऐसी आ जाए कि जिसमें कि मात्र 200 ही वैकेंसी हो, ठीक है, तो उसमें 300 बच्चे, 3000 बच्चे फॉर्म भर पाएंगे। अब क्या बच्चे जो जिन्होंने CET में 170-80 नंबर लेकर के आए, ठीक है, उन अगर इसमें बाई चांस 210 कट ऑफ निकाल दे, तीन सौ, तीन हजार बच्चों के लिए 210 कट ऑफ निकाल दी, अब जो 170-80 वाले बच्चे वो कभी कुछ कर ही नहीं पाएंगे क्या? उन वैकेंसी से फॉर्म नहीं भर पाएंगे क्या? तो मेरी सरकार से बस इतनी सी दरख्वास्त है बच्चों की खातिर कि जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनको एक स्पष्ट दिशा निर्देश दिया जाए। ये जो आपने सिस्टम किया है कि CET का हम पहले ही मतलब एक कट ऑफ बाद में हम निकालेंगे और तब जाके कुछ होगा, उसका एक कुछ ना कुछ ऐसा दिशा कुछ ऐसा ऑप्शन निकाला जाए जिससे कि हर बच्चा जो भी फॉर्म भर रहा है उसको एक उम्मीद रहे कि हाँ मेरा मैं इस एग्जाम को दे पाऊंगा। ठीक है, अब बच्चों के लिए खबर ये भी है, मतलब जो एक चीज़ आप बच्चे ये भी मान के चल सकते हैं कि जैसे कोई 200 वाला बच्चा है, ठीक है, हो सकता है उसका कहीं और सिलेक्शन हो गया हो, उसने CET का एग्जाम बस वैसे ही दे लिया हो, हो सकता है वो RAS की तैयारी कर रहा हो, या फिर उसका फर्स्ट ग्रेड में सिलेक्शन हो गया हो, REET में हो गया हो, हो सकता है वो junior accountant दे ही ना। कि ऐसा नहीं है कि जितने भी ये जो एग्जाम देने वाले थे, CET देने वाले, वो इस एग्जाम को देंगे ही, ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। लेकिन फिर भी बच्चों को एक या तो टाइम बढ़ना चाहिए एग्जाम का, जो भी टाइम है वो बढ़ना चाहिए, या फिर इसमें कुछ ऐसी प्रोसेसिंग हो जिससे कि बच्चों को क्लियर क्लियरिटी हो जाए कि भाई हमारा एग्जाम तब है, हम इसके लिए एलिजिबल हैं या नहीं है, ठीक है। उसके लिए डेढ़ महीने इंतजार करना, बच्चों का डेढ़ महीने का अमूल्य समय, जिस भर्ती में मात्र तीन महीने भी नहीं रह गए हों, उसमें डेढ़ महीना अगर ऐसे ही निकल जाए असमंजस में, तो ये बहुत गलत है। तो मैं सरकार से बस यही अपील करना चाहूँगा कि इसमें कोई ना कोई ऐसा ऑप्शन निकाला जाए जिससे कि जिससे कि बच्चों को क्लियरिटी हो और बच्चे असमंजस में ना रहें, ठीक है। अब एक चीज़ और है कि इसमें जो लगभग 150 के समथिंग वाले जो बच्चे हैं, हाँ 140 के समथिंग वाले बच्चे हैं, वो भी इसमें अगर फॉर्म भरें तो उनके चांसेस हैं कि वो 77,000 बच्चे जो कि इतने बच्चों में आ सकते हैं, क्योंकि जिन बच्चों का 150 प्लस है, 160 प्लस है, 200 प्लस भी है, जरूरी नहीं है कि सभी फॉर्म इसमें भरेंगे, ठीक है। तो सभी फॉर्म इसमें नहीं भरेंगे तो यानी कि आपके 140 भी अगर आ रहे हैं तो आप इसमें फॉर्म भरें और आप अपनी तैयारी स्टार्ट करें, ठीक है। और all the best, best of luck. धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।